अब हम स्टडी कर लेते हैं कि ये Intellectual Property Rights क्या है। Intellectual Property Rights को स्टडी करने से पहले हमको ये जान लेना बहुत जरूरी है कि ये Intellectual Property है क्या। Intellectual Property का मतलब ह्यूमन इंटेलेक्ट की ओरिजिनल क्रिएशन से है। यस, इंसान की बुद्धि की जो ओरिजिनल क्रिएशन है उसको इन्होंने क्या कहा है, Intellectual Property. फॉर एग्जाम्पल, आप गिटार प्ले कर रहे हैं, गिटार प्ले करते करते आपके पास से कोई नया म्यूजिक क्रिएट हो गया तो वो ओरिजिनल क्रिएशन। आप कैशियो या हारमोनियम प्ले कर रहे हो, नया म्यूजिक आपसे बन गया तो वो आपकी ओरिजिनल क्रिएशन। आप कहीं बैठे हुए हो और बैठे-बैठे आपके ब्रेन के अंदर, माइंड के अंदर कोई पोयम बन गई और उसने आप उस पोयम को आपने लिख दिया तो वो आपकी ब्रेन की ओरिजिनल क्रिएशन। आपने कार का कोई नया डिजाइन बना दिया, बाइक का कोई नया डिजाइन बना दिया या किसी घर का नया डिजाइन बना दिया, ऐसा डिजाइन जो पहले से कहीं पर अवेलेबल भी नहीं है, तो वो आपके ह्यूमन इंटेलेक्ट की हम कह सकते हैं ओरिजिनल क्रिएशन। तो इंसान की बुद्धि के या इंसान के दिमाग की जो ओरिजिनल क्रिएशन होती है उसको हम कहते हैं Intellectual Property. अब Intellectual Property को इन्होंने आपकी बुक्स में लिखा हुआ है कि इसके अंदर आर्टिस्टिक, लिटरेरी, टेक्निकल और साइंटिफिक क्रिएशंस, ये सारी चीजें आती हैं, जिसमें आप कह लीजिए कि किसी इंसान ने कोई नई बुक लिख दी, कोई नई मूवी बना दी, या कोई शॉर्ट राइटर होता है, किसी ने नई कहानी लिख दी, या किसी ने कोई नई पेंटिंग बना दी, किसी ने कोई नया सॉफ्टवेयर डिजाइन कर दिया। ये सारी चीजें कहां से आती हैं? इंसान के दिमाग से आती हैं और एक नई क्रिएशन होती है, ओरिजिनल क्रिएशन होती है। तो इन ओरिजिनल क्रिएशंस को ही ये क्या कह रहा है, Intellectual Property. अब Intellectual Property के टॉपिक को बुक्स के अकॉर्डिंग इन्होंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। पहले पार्ट के अंदर क्या आएगा, पहले पार्ट के अंदर यहां पर वो बुक्स को, म्यूजिकल कंपोजिशन को, नॉवेल्स को, प्रिंटिंग्स को, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, मूवीज या जो हमारी मूर्ति कलाएं होती हैं, ये फर्स्ट पार्ट के अंदर इन्होंने ये सब चीजें रखी हैं। अब सेकंड पार्ट कौन सा है? सेकंड है ये इंडस्ट्रियल Property का। इंडस्ट्रियल Property के अंदर क्या है, किसी नई टेक्नोलॉजी की इन्वेंशन या industrial design, idea of a new product, commercial name या logo of a new product. तो ये सारे एग्जाम्पल्स जो मैंने आपके सामने दिए हैं, ये सारे किसके अंडर में आते हैं, Intellectual Property के अंडर में आते हैं। अब हम बात करते हैं कि Intellectual Property Right क्या है। सिंपल सी बात है, जब आपकी कोई नई क्रिएशन है, अब उस नई क्रिएशन के ऊपर जब आपको कोई राइट मिल जाता है, अधिकार मिल जाता है, तो वो बन जाता है Intellectual Property Right.
कैसे, इसको थोड़ा और गहराई से समझ लेते हैं। देखिए, कोई भी ओरिजिनल क्रिएशन होती है वो एकदम से तो क्रिएट हो नहीं जाती। आपने कोई डिजाइन बनाया, वो एक बारी में तो सडनली तो क्रिएट हो नहीं गया, उसके पीछे कहीं ना कहीं आपके बहुत सारे एफर्ट्स होते हैं, सेवरल आपकी रिसर्च होती है, काफी सारी रिसर्च करते हैं आप, काफी सारे एफर्ट लगाते हैं, तब कहीं ना कहीं जाकर कोई एक नया म्यूजिक बनता है, एक मूवी बनती है, एक डिजाइन बनता है। तो जब भी कोई नई चीज आप क्रिएट करते हो तो आप हमेशा चाहोगे कि उसका एडवांटेज हमेशा आपको मिले, उसका फायदा आपको ही मिले। तो आपका जो डिजाइन है, आपका जो नया डिजाइन है, जो नई क्रिएशन है, वो चोरी ना हो जाए, आपके साथ कोई धोखाधड़ी ना करे, आपके साथ कोई जालसाजी ना करे, उसका पूरा का पूरा बेनिफिट आपको ही मिले। तो इससे बचने के लिए, इसकी सिक्योरिटी के लिए, इसकी सेफ्टी के लिए क्या एग्जिस्टेंस में आया? Intellectual property rights. Intellectual property rights के अंदर क्या होता है, आपकी जो ओरिजिनल क्रिएशन है इसको रजिस्टर कर दिया जाता है। अब इसके रजिस्ट्रेशन की काफी सारी चीजें हैं, जैसे Copyright, पेटेंट्स, trademark, ये सारी चीजें जो आपको स्टडी करने को आगे मिलने वाली हैं। तो ये सारे बातें जो मैंने आपको बताई हैं, Copyright, trademark, पेटेंट्स, ये सारी Intellectual Property Rights के अंडर में ही आती हैं। अब जब आप रजिस्ट्रेशन करा लेते हो तो उस प्रोडक्ट को, उस सर्विस को, उस डिजाइन को यूज करने का हक, यूज करने का अधिकार, राइट सिर्फ आपका होता है। तो Intellectual Property Right के अंडर क्या होगा, एक क्रिएटर को, मतलब आपको एक स्पेशल राइट मिल जाता है एक स्पेशल टाइम तक के लिए, और इस चीज को, आपकी जो इनोवेशन है, इस इनोवेशन को अब कोई और यूज नहीं कर पाएगा। अगर कोई और पर्सन इलीगल तरीके से आपसे बिना पूछे इसको यूज करता भी है तो आप उसके अगेंस्ट स्ट्रिक्ट एक्शन भी ले सकते हो, क्योंकि काफी सारे एक्ट है, काफी सारे कानून अभी बन चुके हैं जो Intellectual Property Rights के अंडर में है। तो Intellectual Property Right ने क्या किया, आपकी इनोवेशन को, आपकी क्रिएशन को सेफ्टी एंड सिक्योरिटी प्रोवाइड कर दी, ताकि कोई और आपकी परमिशन के बिना आपके इस ओरिजिनल क्रिएशन को यूज ना कर पाए।